Hello everyone, this is UTKARSH Shukla from UTKARSH EDUCATION. आज के पैडागॉजी के लेक्चर में हम व्यक्तित्व के जो भारतीय सिद्धांत हैं उनके बारे में हल्का सा अध्ययन करेंगे। भारतीय सिद्धांत से जनरली ज़्यादा क्वेश्चन आता नहीं है, लेकिन इसीलिए इस लेक्चर को आप जल्दी से देख डालिएगा, छोटा ही लेक्चर बनेगा ये। इस लेक्चर के ज़रिए आप, इस लेक्चर सीरीज़ के ज़रिए आप जो है पैडागॉजी से संबंधित संपूर्ण तैयारी को अच्छे से कर सकते हैं। ये नोट्स भी कंप्लीट है जिनको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कराया गया है। टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इस लेक्चर को देख लेने से इस पूरी सीरीज़ को, अगर आप पैडागॉजी से संबंधित किसी भी एग्जाम को दे रहे हैं, किसी भी एग्जाम में जो पैडागॉजी का सेक्शन होगा उसको आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, कंप्लीट सीरीज चल रही है। आइए अब बिना समय बात किए पढ़ना शुरू करते हैं व्यक्तित्व के भारतीय सिद्धांत। भारतीय सिद्धांतों में दो, देखो जितनी भी भारतीय एंशियंट, मेडिवल या मॉडर्न बुक्स हैं उनमें व्यक्तित्व के बारे में कुछ ना कुछ लिखा ही हुआ है। विवेकानंद ने अलग व्यक्तित्व के सिद्धांत बताए हैं, ऋग्वेद में अलग सिद्धांत लिखे हैं, विभिन्न जो स्मृतियां हैं, मनुस्मृति, बृहस्पति स्मृति वगैरह वगैरह, उनमें कात्यायन स्मृति, इन सब में भी अलग-अलग जो है व्यक्तित्व दिया हुआ है। हमें पढ़ने हैं उसमें दो सिद्धांतों का मैं यहाँ वर्णन करूँगा जो इम्पोर्टेंट मुझे लगे और जो बाकी टीचर्स और प्रीवियस एग्जाम के ज़रिए भी बहुत इंपॉर्टेंट माने गए हैं, आप उनको समझिएगा। पहला है भगवत गीता में जो व्यक्तित्व बताया गया है और दूसरा है चरक संहिता में बताया गया है। भगवत गीता में जो बताया गया है उसको आप स्पिरिचुअल तरीके से बोल सकते हैं और चरक संहिता में जो बताया गया है वो बायोलॉजिकल तरीके से है। तो इस तर-, इस तरह से दो प्रकार के जो मानसिकताएं हैं उनको आप यहाँ समझ लीजिए, आपका काम हो जाए। भगवत गीता के अध्याय 14 में व्यक्तित्व के तीन गुण बताए गए हैं, सतगुण, रजगुण, तमगुण। सत्वगुण, रजसगुण, तमस गुण। ठीक है, इन गुणों को व्यक्तित्व के तीन भागों में बताया गया है कि हर व्यक्ति में इन तीन का मिश्रण होता है। जिस भी अनुपात में जो भी मिश्रण जिस व्यक्ति में होता है उस तरीके से उसका व्यक्तित्व बनता है और उस तरह के व्यक्तित्व के कारण वो उस तरह के व्यवहार करता है। ठीक है, सत्वगुण में क्या आएंगे, जो सामान्यतः अच्छे गुण माने जाएंगे, जो आपके अंदर सॉफ्टनेस लाएंगे, सौम्यता लाते हैं, जैसे सच्चाई हो गया, कर्तव्य परायणता हो गया, नैतिकता हो गया, वैराग्य हो गया। सच्चाई, कर्तव्य परायणता, नैतिकता, पता वैराग्य का मतलब होता है कि किसी चीज़ से बहुत अधिक मोह ना करना और सांसारिक चीज़ों से ज़्यादा लगाव ना रखना, इसको वैराग्य कहा जाता है। तो सत्व गुण के अंतर्गत अच्छे गुण या सौम्य गुण एक तरह से आते हैं। ये शब्द इसलिए ज़रूरी हैं क्योंकि एग्जाम में देखो C TET, UP TET, KVS, किसी भी तरह का एग्जाम उठा लो, TGT pgt, उनमें जो पेडागॉजी क्वेश्चन आते हैं ना, उसमें लैंग्वेज वो कठिन या क्लिष्ट ही रखते हैं। सरल लैंग्वेज में मैं समझा रहा हूँ, लेकिन जो नोट्स है ना वो कठिन लैंग्वेज में ही रहना, ताकि तुम्हें वो शब्द याद रहें। कर्तव्य परायणता की जगह अगर मैं बस ईमानदारी लिख के आगे बढ़ जाता और पेपर में कर्तव्य परायणता आ जाता तो तुम लोग कंफ्यूज ना हो जाओ, इसलिए मैंने कठिन शब्द ही लिखे हैं नोट्सों में। तो सत्गुण समझ में आ गया। अब आओ रजस गुण। रजस मतलब राजसी, ये मान लो तुम एक तरह से। सत्व मतलब सात्विक संत वाले गुण, रजस मतलब राजसी गुण। राजसी गुण कैसे होते हैं? ईर्ष्या, और राजा लोग ईर्ष्या करते हैं एक दूसरे से, इसका राज्य छोटा है, मेरा राज्य बड़ा है। इंद्रिय तृप्ति की इच्छा भी रहती है, एक राजा को सब कुछ चाहिए होता है। पुराने जमाने की बात कर रहा हूँ, भगवत गीता आज की तो है नहीं, हमारे धर्म की माने तो बहुत पुरानी है, अनादिकाल से चली आ रही है, ठीक है। आर्कियोलॉजी की माने तो भी बहुत पुरानी है। तो उस समय के राजाओं को जो नॉर्मल गुण माने जाएं, एक नॉर्मल राजा के ये जो सामान्य गुण में आएंगे कि भाई भौतिकवादी मानसिकता है, हमें राज्य चाहिए, हमको सेना चाहिए, हमको पचास साठ रानियाँ रखनी है वगैरह वगैरह, इस तरह की बेवकूफ़ी वाली बातें। इंद्रिय तृप्ति की इच्छा सबसे ज़रूरी रहती है उन लोगों के लिए, असंतोष व्याप्त रहता है, इनको राजसी गुण कहा जाता है, रजस गुण कहा जाता है। तमस गुण, तमस गुण तामसिक गुण हो गए। तामसिक मतलब बुरे गुण, सीधे सीधी बात है। गंदे गुण, बुरे गुण, असुरी गुण, राक्षसी गुण, क्रोध, अहंकार, अवसाद यानी डिप्रेशन, आलस, असहायता का जो भावना है वो तमस गुण के अंतर्गत आती है। इसमें आलस को भाई हम सभी से बोलेंगे कि भाई अपने अंदर जो ये तमस गुण है वो सब लोग त्यागें, पढ़ाई अढ़ाई अच्छे से करो, मेहनत करो तो बढ़िया तुम प्राप्त हो जाओगे। सत्व गुण तो अपने आदर्श रखो और राजसी गुण तो होना ही चाहिए, लेकिन तमस गुण जो जो हो भाई अपने अंदर भाई कम करना उनको। जिसमें आलस्य सबसे मेरा फेवरेट होता है लोगों को बताने का कि भाई आलस्य त्याग दो, बाकी सब हो जाएगा तुम्हारा। तो इस तीन तरह के गुण हैं ये, ठीक है, सत्व गुण, रजस गुण, तमस गुण। अच्छे गुण, नाम और नॉर्मल गुण, बुरे गुण, सीधे गुण, संत वाले गुण, राजा नॉर्मल राजा वाले गुण और ये राक्षसों वाले गुण। अब आओ एक और प्रकार के गुण, चरक संहिता। चरक संहिता ने व्यक्तित्व को और व्यक्ति के शरीर से जोड़ के बताया कि व्यक्ति के शरीर में ना तीन प्रकार के गुण हैं, वात, पित्त और कफ। इन तीन तरह के गुणों के जब मिश्रण से ही व्यक्ति का व्यक्तित्व बनेगा, उसका शरीर उसके व्यक्तित्व का निर्माण करेगा और वो व्यक्तित्व उसके व्यवहार, उसके दिमाग में व्याप्त हो जाएगा। तो वात, पित्त और कफ की अवधारणा चरक संहिता में आपको मिलेगी। वात के अनुसार क्या होता है? वात मतलब हवा, ठीक है, वात मतलब हवा।
वातावरण को भी इसीलिए हवा का आवरण ही माना जाता है। वात प्लस आवरण, वातावरण। वात मतलब हवा होती है। श्वास की जो व्यवस्था है, वायु की जो तुम्हारे अंदर व्यवस्था है, अगर वो बिगड़ जाए तो स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है चरक संहिता के अनुसार। और जिनके अंदर वात की प्रधानता होती है उनका शरीर मध्यम आकार का होता है। अब तुम्हारा स्वभाव चिड़चिड़ा है और तुम मध्यम आकार के हो, तो इस तरह से तुम्हारे जो है बेसिक कैरेक्टरिस्टिक तुम्हारे उसी हिसाब से हो जाएंगे। पित्त, पित्त, पित्त का मतलब होता है जो हमारे अंदर हार्मोन या रस होते हैं वो, उसकी प्रधानता जब ज़्यादा हो जाती है तो शरीर दुर्बल हो जाता है हमारा। ठीक है, दुर्बल हैं लेकिन कूदते बहुत ज़्यादा हैं, चंचल बहुत ज़्यादा है, मक्खी की तरह बेसिकली मानो। मक्खी बहुत कमज़ोर होती है लेकिन भिनभिनाती बहुत ज़्यादा है। तो वो पित्त जिनके अंदर प्रधान होता है उनकी विशेषता मानी जाती है चरक संहिता के अनुसार। और कफ, कफ का मतलब होता है मांस, मोटापा। तो इस तरह के व्यक्ति मोटे ज़्यादा होते हैं, शांत रहते हैं और काम करने वाले माने जाते हैं चरक संहिता के अनुसार। तो इस तरह से चरक संहिता में ये वात, पित्त और कफ की अवधारणा दी गई है। उम्मीद करता हूँ कि इस लेक्चर से आपको भारतीय सिद्धांत को हल्का सा समझ में आया होगा। इससे ज़्यादा इनको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं किसी पेडागॉजी के सेक्शन के लिए। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें, जिससे मुझे सपोर्ट मिलता है। Thank you very much. जय हिंद।